हेलो एवरीवन, आप सभी का मेरी new YouTube channel Mother Nature में स्वागत है। आज हम indoor plants के बारे में जानेंगे। तो चलिए indoor plants के बारे में जानते हैं। पहला नाम, snakeplant एक आकर्षक और लंबे समय तक जीवित रहने वाला पौधा है। ये सबसे ज़्यादा आसानी से देखा जाने वाला पौधा है जो घरों में उगाया जाता है। कुछ स्टेप्स जो आपको snakeplant के प्रोपगेशन के लिए फॉलो करने होंगे। snakeplant की एक स्वस्थ पत्ती को एक काटे, पत्ती के एक सिरे को मिट्टी में दबाएं, अधिक जल न डालें। कुछ हफ्तों में नए फूल और पत्तियों की तरह नए पौधे उग जाएंगे। snakeplant को पानी के जरिए प्रोपगेट करने के लिए snakeplant की एक स्वस्थ पत्ती को एक काटें। इसे एक ग्लास या बॉटल में पानी में घर के किसी विंडो के पास रखें जहां इसे सनलाइट मिले। कुछ हफ्तों में जब रोज बढ़ने लगते हैं, उसे मिट्टी में ट्रांसप्लांट करें। pathos प्लांट, इसे हम snakeplant की तरह ही प्रोपोगेट कर सकते हैं। इसे ज़्यादा देखभाल की भी ज़रूरत नहीं है। jade plant, इस प्लांट को आप नर्सरी से या फिर प्रोपोगेट करके लगा सकते हैं। jade plant को वास्तुशास्त्र में शुभ माना जाता है और इसे आपके घर में रखने से आपको समृद्धि और सफलता मिलती है। jade plant की कटिंग करके आप Bonsai भी बना सकते हैं। spider plant, इस प्लांट की कई वैरायटीज हैं। इसे हम घर में हैंगिंग प्लांटर में भी लगा सकते हैं। calathea, इसकी भी कई सारी वैरायटीज है। इस प्लांट के ब्यूटीफुल पत्ते की वजह से घर का लुक एलिवेट हो जाता है। stringofpearls, यह एक succulent कैटेगरी का प्लांट है जो बड़ा ही आकर्षक लगता है, जिसे आप ऐसे हैंगिंग प्लांट की तरह से भी लगा सकते हैं। monstera, ये प्लांट अपने आकर्षक लीफ की वजह से जाना जाता है। ये घर में ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाता है। पीस लिली, ये बेहद खूबसूरत प्लांट है। फन, ये ऑर्नामेंटल प्लांट बहुत स्पीड से ग्रो होता है। इसे आप आसानी से प्रोपगेट कर सकते हैं। इसे आप हैंगिंग प्लांटर्स में भी लगा सकते हैं। Bamboo प्लांट, ये प्लांट बड़ा लक्की माना जाता है। इस प्लांट को आप water filled small glass container में लगा सकते हैं। areca palm, ये साइज में बड़ा और बेहद खूबसूरत पौधा है जो आपके घर की खूबसूरती को बढ़ा देगा। rubberplant, इसके डार्क ग्रीन शाइनी पत्ते घर के इंटीरियर को बदल देता है। ये प्लांट वास्तुदोष को भी दूर करता है। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी को यह वीडियो अच्छा लगा होगा। आप भी ज़रूर से इंडोर gardening स्टार्ट करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव videos को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। कमेंट में सजेशंस ज़रूर से दीजिएगा। Thank you for watching this video. Bye.